नमस्कार मित्रों, आज हम Grip Strength के कुछ प्रकार देखेंगे और उनको ज़्यादा से ज़्यादा मजबूत कैसे कर सकते हैं, स्ट्रॉन्ग कैसे बना सकते हैं, ये भी देखेंगे। Grip Strength के मुख्यतः तीन प्रकार होते हैं, जो कि है क्रश ग्रिप, पिंच ग्रिप और सपोर्ट ग्रिप। इसमें हम सबसे पहले क्रश ग्रिप देखते हैं। क्रश ग्रिप वो ग्रिप होती है जो आप हैंडशेक करते वक्त उपयोग करते हो, जिसमें आप अपनी उंगलियों के साथ साथ पूरे हथेली का उपयोग करते हो। जो भी ग्रिप आप दबाने के लिए उपयोग करते हो उसे क्रश ग्रिप कहते हैं। इस प्रकार के ग्रिप की ताकत बढ़ाने के लिए हम कुछ एक्सरसाइजेस अभी देखेंगे। सबसे पहली और महत्वपूर्ण एक्सरसाइज आप जो देख रहे हैं वही है। इसमें आप कोई भी मोटा कपड़ा या फिर बोरी भिगोकर उसे निचोड़ना है। इससे आपकी क्रशिंग ग्रिप बहुत ही ज़्यादा स्ट्रांग हो जाएगी। कई सारे पहलवान इसका उपयोग करके लोगों की नसों का खून का प्रवाह तक रोक देते थे और साथ ही साथ ये हर कोई अपने घर पर भी कर सकता है। क्रश ग्रिप की स्ट्रेंथ बढ़ाने के लिए दूसरी एक्सरसाइज है मुगदर फेरना। मुगदर हाथ से छूटे ना या फिर यहाँ वहाँ गिरे नहीं, इसके लिए उसे बहुत ही ज़्यादा मजबूती से पकड़ के रखना होता है। इस वजह से मुगदर फेरने से आपकी क्रशिंग ग्रिप बहुत ही ज़्यादा मजबूत हो जाती है। इसके बाद की एक्सरसाइज है टॉवेल पुलअप्स या फिर रस्सी चढ़ना। इन दोनों में हाथों से बहुत ज़्यादा मजबूती से कसकर पकड़े बिना आप ये पुलअप्स लगा ही नहीं सकते या फिर रस्सी चढ़ ही नहीं सकते। और बिल्कुल इसी वजह से आपकी Grip Strength बहुत ही ज़्यादा मजबूत हो जाती है। आप किसी भी चीज़ को आसानी से क्रश कर सकते हो, दबा सकते हो। ये Grip Strength पुलअप्स के जैसे नहीं है। पुलअप्स के लिए सपोर्ट ग्रिप लगती है। ये क्रश ग्रिप बहुत ही अलग होती है, क्योंकि इसमें आप बॉडी को केवल सपोर्ट नहीं कर रहे हो, बल्कि हर वक्त रस्सी को या फिर टॉवेल को कसकर दबाकर ऊपर ऊपर जा रहे हो या फिर नीचे आ रहे हो। उसके बाद क्रश ग्रिप की और एक अच्छी एक्सरसाइज है, वो है पेपर को निचोड़ना। ये एक्सरसाइज बहुत ही ज़्यादा आसान दिखने में है, लेकिन फ़ायदा बहुत ज़्यादा करती है। बस आपको दो पेपर लेकर उन्हें निचोड़ते जाना है। जब तक वो हाथों से पूरी तरह गायब न हो जाए तब तक उन्हें आपको लगातार दबाते रहना है। इससे आपका क्रश ग्रिप का एंड्योरेंस और स्ट्रेंथ दोनों भी बढ़ेगा। तो ये सब एक्सरसाइजेस क्रश ग्रिप बढ़ाने के लिए हैं। क्रश ग्रिप की स्ट्रेंथ सबसे ज़्यादा उपयोग में आती है और इससे आपका प्रभाव भी बढ़ता है, ताकत भी बढ़ती है, पूरे शरीर की ताकत बढ़ती है। इसके बाद आती है पिंच ग्रिप। पिंच ग्रिप में आप केवल अपनी उंगलियों का उपयोग करते हैं, हथेली का उपयोग नहीं करते हो। उंगलियों का उपयोग करते हुए किसी भी सपाट सतह पर, जहाँ पर आपकी उंगलियों को किसी भी तरह की ग्रिप नहीं मिल रही है, वहाँ पर केवल उस वस्तु को पिंच करके पकड़े रहना। इससे आपकी पिंच ग्रिप बहुत ही ज़्यादा मजबूत होती है।
ये पिंच ग्रिप जिसमें केवल उंगलियों का उपयोग होता है, उसका उपयोग हम रॉक क्लाइंबिंग में करते हैं, किसी भी जार का ढक्कन खोलने के लिए भी करते हैं, या फिर इसी तरह के कई सारे वस्तुएँ होते हैं जिन्हें पकड़ने के लिए हम केवल उंगलियों का उपयोग करते हैं। इसलिए पिंच ग्रिप को ट्रेनिंग करने के लिए ये एक्सरसाइज बहुत ही ज़्यादा अच्छी है। इसके बाद आखिरी grip strength होती है सपोर्ट ग्रिप। सपोर्ट ग्रिप वो ग्रिप होती है जिसमें हम अधिक से अधिक समय तक किसी भी वस्तु को या फिर हमारे शरीर को पकड़े रखते हैं। जैसे कि हम बाज़ार से सामान लाते हैं या फिर किसी भी वस्तु को अगर हमें कहीं ले जाना हो तो हम हाथ में पकड़ कर उसे ले जाते हैं। उस समय जो ग्रिप लगती है उसे सपोर्ट ग्रिप कहते हैं। इस ग्रिप को मजबूत करने के लिए हम पुलअप्स लगा सकते हैं या फिर केवल बाहर से लटक कर भी हम इस ग्रिप को स्ट्रॉन्ग कर सकते हैं। इस ग्रिप को मजबूत करने के लिए और एक एक्सरसाइज है जिसमें आप भारी भारी थैलियाँ हाथ में लेकर या फिर कोई भी भारी वस्तु हाथ में लेकर आपको केवल चलते जाना है। इससे आपकी सपोर्ट ग्रिप बहुत ही अच्छी स्ट्रांग होगी। Grip strength हमारे रोज़मर्रा के जीवन में बहुत ही ज़्यादा उपयोग में आने वाली सबसे महत्वपूर्ण strength है। इसका उपयोग कई कई जगहों पर होता है, आपकी ताकत भी इससे बढ़ती है। जब भी हम किसी से हाथ मिलाते हैं, जब भी कोई दो व्यायाम करने वाले एक दूसरे से हाथ मिलाते हैं तो सबसे पहले एक दूसरे की grip strength चेक ज़रूर करते हैं। इसलिए इन सब एक्सरसाइजेज़ का उपयोग करके अपनी grip strength मजबूत ज़रूर बनाइए। इस वीडियो को लाइक और शेयर अपने मित्रों के साथ ज़रूर कीजिए। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं अगली वीडियो में। जय श्री राम।